हेलो दोस्तों, जय हिंद। कैसे हो आप सब? एक बार आपके अपने चैनल Exam Track पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, ऐसे कि आपको पता है यूपी पुलिस में radio operator, assistant radio operator के साथ साथ radio workshop staff की भी जॉब निकली हुई है, जिसमें टोटल 120, 120 पोस्ट्स हैं, ठीक है ना। तो इसमें बहुत बच्चे आप ये पूछ रहे हैं कि सर जैसे कि इस आ, इसमें बहुत कम बच्चों ने फॉर्म भरा है तो क्या इसकी कट ऑफ कितनी जाएगी? तो कट ऑफ के बारे में बच्चे बहुत पूछ रहे हैं। प्लस बच्चे ये भी पूछ रहे हैं कि एग्ज़ाम किस मंथ में होगा। ये कहीं ना कहीं ये भी सही बात है बच्चों के लिए कि भाई अगर वो जिस मंथ में एग्ज़ाम होगा उसी हिसाब से वो अपनी स्ट्रेटेजी प्लानिंग करेंगे। अगर एग्ज़ाम लेट हुआ तो लेट चलेंगे, अगर जल्दी हुआ तो जल्दी के हिसाब से फिर वो जल्दी जल्दी अपना निपटाएंगे। तो कहीं ना कहीं बच्चों के मन में क्वेरी होनी भी सही बात है, ठीक है। तीसरी बात यह है कि प्रैक्टिस सेट कौन सा लगाएं, ठीक है ना। तो आज इस वीडियो में सारी बात बताऊंगा आपको, तो इसलिए प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और इम्पोर्टेंट बात एक और बताऊंगा, तो इसलिए प्लीज़ फुल वीडियो देखिएगा, बीच में स्किप मत करिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं बता दूँ आपका एग्ज़ाम किस मंथ में होगा, ठीक है ना। सबसे मेन बात तो यह है कि एग्ज़ाम, क्योंकि उस हिसाब से आप तैयारी करोगे और उस हिसाब से आप अपनी स्ट्रेटेजी को फॉलो अप करोगे, ठीक है। तो भाई देखो, एग्ज़ाम की मैं बात बता दूँ, अभी मई चल रहा है और मई में जो आपका UPPR board plus agency कोई भी कुछ भी इस टाइम पे इन एग्ज़ाम की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है। ये मैं आपको क्लियरली बता दूं, इन एग्ज़ाम अगर कोई भी यूट्यूबर कह रहा है कि इस एग्ज़ाम का प्रोसेस चल रहा है तो इस एग्ज़ाम की तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा। अभी सिर्फ और सिर्फ यूपीएसआई और एएसआई के बारे में चल रहा है और वो चलेगा भी, आपको पता है, क्योंकि इससे वो पहली भर्ती है, इससे पहले आ चुकी, पिछले साल लगभग आई थी। तो ये मान लो पूरी मई आपका उन्हीं का ही चलेगा, ठीक है। तो लगभग अगर एक जून से भी ये आपका इन तीन जो तीन भर्ती थी चौबीस सौ के आसपास इसमें वैकेंसी थी, इनके लिए स्टार्ट करें तो प्लस तो फिर कम से कम आ, सारी जितनी भी जितने भी बच्चे radio operator भरा, असिस्टेंट radio operator भरा, radio workshop staff बढ़ा, इन सब की कॉपी सबकी स्कैन होंगी प्रॉपर वाइज, फिर रीअरेंजमेंट होगा, ठीक है ना। रीअरेंजमेंट के बाद इनमें सब में करीब करीब एक महीना आपका आराम से लग जाएगा। प्लस आप एक महीना और मान के चलिए, वो एजेंसी और यूपीपीआरबी बोर्ड के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस हिसाब से सबको एलोकेट, डिस्ट्रिक्ट वाइज एलोकेट करें बच्चों को, ताकि उन्हें पता चले कि उनका एग्ज़ाम कहाँ पे होने वाला है। तो लगभग एक महीना आप उनमें भी मान के चलिए आराम से, कम से कम, ये तो कम से कम लगा रहा हूँ मैं, ठीक है। तो लगभग आप अगर एक जून से स्टार्ट हो, दो महीने लगा लो, तो जून आपका पूरा गया और जुलाई भी आपका पूरा चलेगा। अब आ गया आपका एक अगस्त। अब ऐसा तो है नहीं बिल्कुल एक अगस्त से ही आपका एग्ज़ाम नहीं, ऐसा भी नहीं है। मैं कम ये अब बता दूँ आपको, लगभग पंद्रह से बीस दिन तो एडमिट कार्ड रिलीज़ डेट में लग जाती है। तो ये मान लो आपका पंद्रह अगस्त के बाद आपका एग्ज़ाम होंगे, वो कभी भी हो सकते हैं। ये radio workshop staff की बात बता रहा हूँ मैं, क्योंकि radio operator का शायद और पहले हो जाए, इतना पहले नहीं, एक डेढ़ हफ्ता है ना। क्योंकि मैं बता दूँ सबसे पहले आपके radio operator का एग्जाम होगा, फिर असिस्टेंट radio operator के, और उसके बाद radio workshop staff का एग्जाम होगा। तो पंद्रह अगस्त के बाद आपका एडमिट कार्ड कभी भी आ सकता है, बट इतना मैं बता दूँ अगस्त में पंद्रह अगस्त के बाद आपका हंड्रेड परसेंट है और सितंबर से पहले है, यह बात भी मैं बता दूँ। तो उस हिसाब से आप अपनी प्रिपरेशन लेके चलिए। प्रिपरेशन तो मैं बता दूँ आपको, अगर आपको अच्छी करनी है, वाकई में नंबर लाना है इन 120 पोस्ट पे, तो अभी तक आपका लगभग, अभी तक भी नहीं तो मई मई या 15 जून तक आपका सिलेबस निपटा दो और उसके बाद फिर दबा के प्रैक्टिस करो। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपका फ़ायदा है, ये बात भी मैं क्लियरली आपको बता दूँ, ठीक है ना। तो अभी अब अगर आप जिसका सिलेबस निपट गया उसका तो बहुत अच्छी बात है, प्लस जिसका सिलेबस नहीं निपटा वो भी अपना पंद्रह जून तक कंप्लीट कर ले, ताकि उसके बाद वो प्रैक्टिस करे, ठीक है ना। अब दूसरी बात यह है भाई, प्रैक्टिस सेट कौन सा लगाएं, मेन बात ये भी है भाई। प्रैक्टिस तो सर हमारा सिलेबस निपट गया, ठीक है, हंड्रेड परसेंट हमने कर लिया चारों सब्जेक्ट। अब मेनली बात यह है हमें प्रैक्टिस सेट लगाना है, क्योंकि उसके बिना मैं बता दूँ आपका एग्ज़ाम नहीं निकलेगा, ये मैं हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ, ठीक है। प्लस अगर आप एग्ज़ाम ओरिएंटेड प्रैक्टिस सेट नहीं लगाओगे तो फिर भी आपका एग्ज़ाम नहीं निकलेगा उसका, ठीक है ना। ये भी मैं आपको क्लियर कर लूँ बात, किसी ने सिलेबस कंप्लीट कर लिया वो एग्ज़ाम देने चले गया, और दूसरे बच्चे ने सिलेबस कंप्लीट कर लिया और उसने प्रैक्टिस सेट तो लगाए बट किसी भी उल जलूल के ठा के लगा लिए, मतलब एग्ज़ाम ओरिएंटेड नहीं लगाए, तो वो और वो बच्चा एक ही है, ये मानो, ठीक है ना। जब तक आप एग्ज़ाम ओरिएंटेड, आप बहुत से बच्चे कहते हैं सर हमने सिलेबस भी कंप्लीट कर लिया और कम से कम चालीस से पचास प्रैक्टिस सेट भी लगा लिए, ठीक है, फिर भी हमारा नंबर नहीं पड़ा। उसका एक रीज़न ये है, या तो आपने सिलेबस अच्छे से कंप्लीट नहीं करा, और सिलेबस अच्छे से कंप्लीट कर लिया तो फिर आपने प्रैक्टिस सेट एग्ज़ाम ओरिएंटेड नहीं लगाए। अगर आप एग्ज़ाम ओरिएंटेड नहीं लगाओगे तो आप एग्ज़ाम में पक्का फेल होगे, ये बात मैं बता दूँ, ठीक है ना। तो भाई प्लीज़ जो भी आप प्रैक्टिस सेट लगाओ एग्ज़ाम ओरिएंटेड ही लगाओ, ठीक है ना। वो चाहे कोई सा भी आपको जोन सा भी लग रहा हो कि हाँ ये चीज़ है, इसमें दम है, वो आप लगाओ। बतेरे प्रैक्टिस सेट हैं, नहीं मिल रहे तो मैं आपको बता देता हूँ एक प्रैक्टिस सेट आपको। तो दोस्तों इस प्रैक्टिस सेट की बात कर रहा था, वो प्रैक्टिस सेट ही है, सनराइज़ टेस्ट से नाम से आपको प्ले स्टोर पे मिल जाएगा, फाइव स्टार रेटिंग है, देख भी सकते हो आप, ठीक है ना। प्ले स्टोर पे जाके सर्च कर लेना, अदरवाइज़ मैं अपने वीडियो को, आप प्ले स्टोर से मत जाना, मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा इसी ऐप का, उस पर क्लिक करना तो डायरेक्ट आपको ये ऐसे ही खुल के आएगा। फिर आपको इंस्टॉल करना है यहाँ से, इंस्टॉल का बटन दबा के, ठीक है। प्ले स्टोर से जा सकते हो वहाँ से, ठीक है। अदरवाइज़ मेरे इस वीडियो के फिर से कह रहा हूँ डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उसे क्लिक कर लोगे तो आप इस तक पहुँच जाओगे, ठीक है। इस तक पहुँचने के बाद ये आपको ऐसा सिलेक्ट लैंग्वेज मांगेगा, तो आपको इंग्लिश चुननी है तो इंग्लिश चुन लेना, हिंदी चुननी है तो हिंदी चुन लेना।
फिर उसके बाद यहाँ से आपको साइन अप करने का ऑप्शन मिलेगा, तो आप यहाँ से साइन अप क्लिक कर लेना, ठीक है ना। साइन, क्योंकि लॉगिन तो आप जब करोगे, अगर आप पहले से हो, अगर आप पहले से नहीं हो तो आपको साइन अप पे क्लिक करना पड़ेगा। और इस साइन अप पे क्लिक करने के बाद वो आपसे कुछ डिटेल्स मांगेगा, जैसे कि आपका नाम, मोबाइल नंबर, जीमेल आईडी, वो मैं आपको दिखा देता हूँ अभी वो। हाँ, ये आपसे ऐसे मांगेगा, आप देख भी सकते हो, जिसमें आपका फुल नेम भरना पड़ेगा, मोबाइल नंबर भरना पड़ेगा, ईमेल प्लस पासवर्ड और उस पासवर्ड को अगेन, फिर इस पर क्लिक कर लेना और इस साइन अप का बटन दबा देना, तो आप साइन अप हो जाओगे। ओके, फिर इसके बाद कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा, आप देख भी सकते हो। तो यहाँ से आपको चूज़ योर एग्ज़ाम करना है हेड ऑपरेटर का। तो हेड ऑपरेटर का ऐसे आप चूज़ योर एग्ज़ाम कर लोगे, या इसमें और भी बतेरे एग्ज़ाम दे रखे हैं आप, जैसे कि अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हो। अगर आप इनकी भी तैयारी कर रहे हो तो इन्हें भी चूज़ कर सकते हो। इन्हें चूज़ करके आपका कुछ ये ऐसा ये खुल के आएगा। तो आपको फिर इस मॉक टेस्ट वाले पे इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद फिर यहाँ से आपको अनलॉक बटन पे क्लिक करना है, ठीक है ना। वैसे इन्हें एक इन्होंने डेमो टेस्ट भी दे रखा है, उसे भी आप चेक कर सकते हो, अदरवाइज़ अनलॉक बटन क्लिक करना है, ठीक है। और मैं बता दूं आपका जो मिनिमम इनकी टेस्ट सीरीज़ शुरू होती है वो 99 पर मंथ से शुरू है। वैसे है ये ज़्यादा कि पर इस टाइम 50% ऑफ चल रहा है। और प्लस अगर आप मेरा Coupon Code डालोगे जो कि है TIWARI10, ठीक है, मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी वो लिख दूंगा TIWARI10 करके। वैसे मैं स्पेलिंग बता देता हूँ, T I W A R I और 10। यहाँ पे आपको Coupon Code डालना पड़ेगा तो आपको 10% ऑफ और मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ से अप्लाई करके 10% ऑफ और कम हो जाएगा ये, ठीक है। ये इनकी एक, ये इनकी मैं बता दूँ आपको 99 रुपीज़ में पड़ेगी आपकी टेस्ट सीरीज़, और बहुत अच्छी टेस्ट सीरीज़ है, बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड टेस्ट सीरीज़ है। बाकी आपको ज़्यादा महीने के लिए भी चाहिए तो वो भी आप यहाँ से ख़रीद सकते हो। तो सबसे बड़ी बात इस मेन टेस्ट सीरीज़ की यही है कि बिल्कुल एग्ज़ाम ओरिएंटेड है। तो अगर आपका सिलेबस कंप्लीट होगा तो इसे लगाइए और 100% एग्ज़ाम में आपको खुद ही आपका रिजल्ट दिख जाएगा, ठीक है ना। बाकी एक बात और है, अभी अपडेट भी करते जा रहे हैं। अभी इनके जो प्रैक्टिस टेस्ट में सिर्फ रेडियो radio operator exam का इनके प्रैक्टिस सेट्स हैं। Assistant radio operator, radio workshop staff के कुछ दिन में अभी आ भी जाएंगे, क्योंकि अब भाई देखो ऐसा ऐसा अगर एग्ज़ाम ओरिएंटेड आपको कुछ भी मटेरियल डालना है तो उसमें टाइम तो लगता ही है, तो अभी ये कुछ दिनों में लाएंगे। बाकी radio operator के भी मैं बता दूँ आगे इनके अभी 160 क्वेश्चन वाले प्रैक्टिस सेट हैं, आगे 200 क्वेश्चन वाले भी लाने वाले हैं, क्योंकि एग्जाम में बता दूं आपको 200 क्वेश्चन के ही आएंगे, तो इसलिए उसके भी अपडेट करके लाने वाले हैं कुछ, लगभग एक हफ्ते में मेरी इनसे बात हुई है, ठीक है ना। बट इतना बता दूँ बिल्कुल एग्ज़ाम ओरिएंटेड है जो भी इनके क्वेश्चन है। और भाई अगर आपको लगा के खुद पता चल जाए कि हाँ वाकई में ही प्रैक्टिस सेट में दम है, ठीक है।
तो ये तो बात रही प्रैक्टिस सेट की। अब फाइनल बात कर लेते हैं कट ऑफ कितनी जाने वाली है। बहुत से बच्चे कह रहे हैं कि सर इसमें फॉर्म बहुत कम पड़े हैं तो कट ऑफ क्या इसकी कम जाएगी? तो देखो बच्चों में मैं आपको क्लियरली ये बात बता दूँ कि अगर मैं आज आपको झूठ बोल के कि कट ऑफ कम जाएगी, हाँ दोस्तों कट ऑफ कम जाएगी, आप तैयारी करो, मेरी वीडियो देखो, तो कहीं ना कहीं वो एक दिन आपको पता ही चल जाएगा कि ये झूठ बोल रहे थे या सच बोल रहे थे, ठीक है ना। तो वो बात मेरे पे आती नहीं। जैसे कि बहुत से बच्चों के यूपीएसआई के साथ हुआ, हाँ कट ऑफ कम जाएगी, सौ जाएगी, सौ क्वेश्चन पे लेगी, एक सौ पाँच क्वेश्चन पे लेगी, और कहीं ना कहीं बच्चा भी वही माइंडसेट बता लेता है और उसी माइंडसेट से तैयारी करके, मैं बताऊँ आप में से बहुत सारे बच्चे पेपर नहीं क्लियर कर पाए हों। ऐसी बात नहीं जो 105 कर सकता है वो 115 क्वेश्चन भी कर सकता है, 120 भी कर सकता है। बट ये यूट्यूबर जितने भी हैं ये क्या करते हैं, ऐसा माइंडसेट बना देते हैं बच्चे का कि ठीक है 110 क्वेश्चन कर दिए तो अपना एग्ज़ाम टॉप आपका, ठीक है ना। और भाई मैं कहूँ पता नहीं कितने बच्चे इनके उसमें फंसते हैं कि भाई कट ऑफ कम ये बता देते हैं, क्योंकि इनके व्यूज़ के, अपने जो व्यूज़ के चक्कर में कट ऑफ कम बता देते हैं, और फिर बच्चा भी उसी माइंडसेट से तैयारी करता है तो कट ऑफ वही ज़्यादा जाती है, फिर आपका नंबर आ नहीं पाता, ठीक है ना। तो भाई मैं कुछ व्यूज़ के चक्कर में आपको झूठ तो मैं बताने से रहा कि कट ऑफ कम जाएगी या ये जाएगी, वो आपने यूपीएसआई में पछतावा देख भी लिया होगा कितनी बता रहे थे और कितनी गई, ठीक है ना, जबकि इतनी बड़ी वैकेंसी थी, ठीक है। सो अब बात रही इसकी भाई, इसमें कुल तो कुल 120 पोस्ट हैं। हालांकि ज़्यादा बच्चों ने नहीं भरा, साठ से पैंसठ हज़ार बच्चों ने फाइनल सबमिशन करा था, अपनी फ़ीस सबमिट कर दी। अगर उसमें से चालीस से पैंतालीस हज़ार बच्चे भी एग्ज़ाम देने आ गए, जो कि हंड्रेड परसेंट आएंगे, कम पोस्ट है भले ही, पर इतने बच्चे हंड्रेड परसेंट आएंगे। अगर आप चालीस हज़ार भी मान के चलो और एक सौ बीस पोस्ट है, तो फिर भी देखो भाई मैं एज आ बड़े भाई होने के नाते कह रहा हूँ क्लियरली, फिर भी कट ऑफ काफ़ी हाई जाने वाली है। भले ही चालीस हज़ार बच्चे एग्ज़ाम में बैठने वाले हैं, फिर भी कट ऑफ बहुत हाई जाएगी। हाई का मतलब इतना आप लगा लो, बहुत हाई का मतलब मेरे संदर्भ में यही है कि जैसे कि चार सौ मार्क्स का पेपर है, तो चार सौ में से अगर जनरल की मैं लगाऊं तो आपकी तीन सौ पैंतीस की लपेट में जनरल कट ऑफ जाएगी। ये बात हो, इसमें प्लस माइनस पाँच कर लेना, इतने की लपेट में जनरल की जाएगी। ओबीसी की में भी लगभग तीन सौ पच्चीस, तीन सौ तीस, एस सी एस टी भी आप अपने हिसाब से कम कर सकते हो। ये मैं बॉयज़ की बता रहा हूँ, ठीक है ना, बॉयज़ की कट ऑफ बताई है मैंने, ओके। तो भाई कट ऑफ इतनी जाएगी। हाँ तो दोस्तों ये जो मैंने आपको अभी कट ऑफ बताई है जनरल की, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ। जनरल की तीन सौ पैंतीस, इसमें प्लस माइनस पाँच कर लेना, ठीक है। वहीं ओबीसी की आपकी तीन सौ पच्चीस और एस सी एस टी आप अपने हिसाब से कोड लगा सकते हो। ये मैंने बॉयज़ बॉयज़ की बताई है, ठीक है ना। अब इसमें बहुत से बच्चे ये भी कहेंगे सर ये तो बहुत कम है, इससे ज़्यादा जाएगी कट ऑफ। तो भाई मैं उनके लिए एक ही बात कहूँगा, अगर आपको लग रहा है इससे ज़्यादा जाएगी तो आप इससे ज़्यादा के लिए पढ़ो, ठीक है। पहली बात तो मैं क्लियर कर दूँ। दूसरी बात, यही है कि भाई इससे ज़्यादा भी नहीं जाएगी। मैं मानता हूँ पोस्ट बहुत कम है, 120 पोस्ट कुल है, बट इससे भी ज़्यादा नहीं जाएगी, ठीक है ना। ये भी मैं आपको क्लियर कर दूँ बात, क्योंकि उसका एक रीज़न ये है, करीब करीब 80% से भी ऊपर हो जाते हैं, और अस्सी पचासी परसेंट के बीच अगर आप क्वेश्चन कवर अप कर रहे हो, उतने मार्क्स ला रहे हो तो सफिशिएंट है, चाहे पोस्ट ही कितनी कम है। मैं कहूँ सौ से सौ प्लस है ना, एक सौ बीस है, तो इतनी ही कट ऑफ जाएगी, इससे ज़्यादा नहीं जाएगी। क्योंकि आप अस्सी अगर पचासी परसेंट का मतलब अगर आप तीन सौ पैंतीस या तीन सौ चालीस मार्क्स ला रहे हो तो अस्सी से पचासी प्रतिशत आप क्वेश्चन कर पा रहे हो, मतलब इतने क्वेश्चन कर रहे हो, ठीक है ना। और भाई इतने क्वेश्चन जनरल ओबीसी के लिए बहुत बैठते हैं, चाहे कितनी ही कम पोस्ट हो, कितना ही बड़ा कंपटीशन हो, ये बात मैं आज आपको क्लियर कर दूँ, ठीक है ना। किसी भी हर कंपटीशन की बात बता रहा हूँ मैं, ठीक है। और जिसको लग रही है भाई ये कट ऑफ ज़्यादा है, तो भाई मैं उन बच्चों के लिए भी क्लियर कर दूँ, भाई अगर मैं आपको कम बता दूँ, ठीक है, कि मैं उन्हें तुम्हें कह दूँ नहीं भाई दो सौ अस्सी पे आप टॉप कर जाओगे, हैं दो सौ नब्बे पे टॉप कर जाओगे, तो ठीक है ना। तो भाई आप उसी हिसाब से तैयारी करोगे, आपको ही पता है, ठीक है ना। दो सौ अस्सी दो सौ नब्बे के हिसाब से ही आप तैयारी करोगे, और उसमें आपके ज़्यादा से ज़्यादा तीन सौ तीन सौ मार्क्स आ सकते हैं ज़्यादा से ज़्यादा। और कट ऑफ मैंने बता दिया आपको कितनी इतनी जाएगी, तीन सौ तीस तीन सौ पैंतीस के लपेट में, तो फिर से आपका सिलेक्शन नहीं होगा और कहीं ना कहीं फिर से आपको एक आपके साथ विश्वासघात हो जाएगा, जैसे कि यूपीएसआई में हुआ है या और भी एग्जामों में आपके साथ होता आया है, ठीक है ना। तो इसलिए भाई ना तो मैंने आपको ऐसा बढ़ चढ़ कर कोई कट ऑफ बताई और ना ही मैंने कोई इतनी वो बताई, जितनी जाएगी उतनी ही बताई, क्योंकि अगर ज़्यादा बताता तो उसमें भी आप डीमोरलाइज होगे और कम बता दी तो आप उतना ही सोच के उतना ही स्कोर करोगे और फिर भी आप क्या फ़ायदा उसमें आपका एग्ज़ाम क्लियर ना हो पाए, वो आपके साथ विश्वासघात मुझे करना आता नहीं, ठीक है ना भाई। तो भाई मेरे हिसाब से हंड्रेड परसेंट इतनी कट ऑफ जाएगी और भाई हंड्रेड परसेंट ये बता दिया मैंने इतनी ही जाएगी, ठीक है ना। फिर से बता रहा हूँ, बाकी इसी हिसाब से आप करके चलिए तैयारी कि आपके इतने तीन सौ तीस, तीन सौ पैंतीस, तीन सौ चालीस मार्क्स आप कवर अप कर दो, ठीक है। तो इस वीडियो में इतने कहना चाहूँगा, बाकी वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा शेयर करना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना प्लीज़। ऐसा लाल कलर का बटन होगा, आपको पता भी होगा जब यूट्यूब चलाते हो तो, तो प्लीज़ उसे दबा के कुछ नहीं होता, फ्री हो जाता है वो, प्लीज़ उसे दबा देना, उससे और कुछ नहीं होता, सिर्फ मोटिवेशन बढ़ जाता है। तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। ओके, जय हिंद।